हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. आज दोस्तों संतानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग करने वाले जो अभ्यर्थी हैं, जो लगातार इको गार्डन में प्रदर्शन कर रहे हैं, आज आंदोलन का छब्बीसवां दिन था और आज इन अभ्यर्थियों की मुलाकात बेसिक सचिव बघेल सर से हुई है। आप यहां पर देख सकते हैं रजत सिंह जी बघेल सर से आज बातचीत किए, क्या यहाँ पर वार्ता हुई, क्या आश्वासन दिया गया, सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती आएगी या सत्रह हज़ार, क्या तैयारियां चल रही हैं, चुनाव से पहले भर्ती आएगी या बाद में, इन सब मुद्दों को लेकर आज बातचीत हुई। और आप खुद देखिए ये वीडियो जिसमें रजत सिंह ने सारी चीज़ों को डिटेल में बताया है।
बघेल सर हैं, वहां पे गए। सबसे पहला मेरा यही प्रश्न था कि अभी तक शिक्षक भर्ती की क्या तैयारी आ रही है और कब आ रही है और कितनी सीटें आ रही हैं। तो उनका पहला पहला ही वक्तव्य था कि देखिए अभी तक हमारे पास सत्रह हजार भर्ती का विज्ञापन नहीं था। उन्होंने ये भी एक चीजें कहा कि देखिए भर्ती कब आएगी, कितनी आएगी चीजें तो हमको जानकारी तब भी नहीं था जिस समय शिक्षा मंत्री ने मीडिया में कहा था कि सत्रह हजार का हम विज्ञप्ति जारी करने वाले हैं। उनको यहाँ तक नहीं पता, ना डीजी महोदया नामका सिंह को पता था, ना बेसिक शिक्षा सचिव बघेल सर को पता था, ना ही विभागीय स्तर के किसी अधिकारियों को पता था कि बेसिक में कितने पद आने वाले हैं, भर्ती आएगी कि नहीं आएगी, ये किसी को जानकारी नहीं था। जैसे ही आ, आ, उसके बाद तेईस अनवरत धरना चल रहा, तेईस तारीख को एक अच्छा धरना हुआ। एक दिन में हम सबने दो धरने किए, प्रोटेस्ट किए विधानसभा भाजपा के राले। फिर उसके बाद शिक्षा मंत्री का बयान आता है आरक्षण मुद्दे पे छह हजार सीट जुड़ने का, फिर उसके बाद सत्रह हजार सीट जुड़ने का। फिर एक बार आप देखते हैं कि सत्रह हजार के नई शिक्षक भर्ती का प्रेस विज्ञप्ति जारी हो जाती है। वही अजूबा विभाग में भी चल रहा, विभागीय अधिकारी भी चिंतित हो गए कि ना हमें पता चला कि कितनी पद आ रहे हैं, कितनी संख्याएं आ रही हैं, कमेटी की रिपोर्ट क्या है, ये एक बैग सत्रह हजार का पद आ गया। तो अभी आपको मैं बता दूं कि विभागीय स्तर से इसकी तैयारी नहीं हुई थी। शिक्षा मंत्री ने सत्रह हजार का लालीपाप हमें तकड़ा पकड़ा दिया और जब हम लालीपाप पकड़ाया तो उसके अगले दिन दो दिन बाद बैठक हुई, उसमें यह हुआ कि कमेटी की क्या रिपोर्ट है, कमेटी की रिपोर्ट में तो इन्होंने ये दिखा दिया। हाँ, और आपको मैं बताना चाहता हूँ ये जो कमेटी कमेटी की रिपोर्ट माननी होगी, सरकार ने कहा था कि कमेटी की रिपोर्ट में क्या हो रहा है, कमेटी की रिपोर्ट तैयार की जाए, उसी के साथ भर्ती दे। साथियों, आज कमेटी की रिपोर्ट में यह आंकड़ा जाहिर हो गया है कि भर्ती ही मत दो, बेसिक विभाग में पद की जरूरत ही नहीं है। कमेटी की रिपोर्ट ये जाहिर हो रही है। आप बताइए किस आधार पर कमेटी का गठन किया गया है? आज हमें सत्रह हजार का साथ हमें सत्रह हजार का पद देकर हमें यह कहा जा रहा है, एहसान जताया जा रहा है हमारे ऊपर। हम कहना चाहते हैं ये आरटीआई झूठा है कि ये फॉरेन कंट्री होने से जो एजुकेशन पर हम सबको हमारे भारत देश को फंड देती, ये झूठी है।
कि ये भारत सरकार में सुप्रीम कोर्ट में उत्तर प्रदेश सरकार ने जो हलफनामा लगा इक्यावन हजार एक सौ बारह, ये झूठा है। ये सारे चीजें गुमराह किए जा रहे हैं। बघेल सर से साफ स्पष्ट रूप से कहा हमने कि हम सब कहाँ जाएं, आपने डीएलएड बीटीसी बीएड करवा करके हमको बेरोजगारों की तरह छोड़ दिया है। आपको नहीं करवाना तो कॉलेज बंद करिए, ये प्रशिक्षण कोर्स बंद करिए। लेकिन जहां पर फिर वही दोष कहते हैं मैं आईएएस पीसीएस बनना चाहता था, मैं बेसिक विभाग में आके फंस गया, आप भी जाके पढ़ो लिखो आईएएस पीसीएस बनो। हमने कहा जिस रोड, जिस जगह हमने जिस रास्ते को चुना, तीन साल पांच साल हमने बर्बाद कर दिया, आप आज हमें बता रहे हैं आईएएस पीसीएस जाइए। आपको ये चीजें पहले इन क्लियर कर देने चाहिए, विभाग में पद नहीं देना, आपको नहीं देना था। आज हमारे हमारे इक्कीस लाख साथियों को बेरोजगार करके आज हमें आप दिशा निर्देश दे रहे हैं कि आईएएस पीसीएस बनिए। देखिए साथियों, ये सरकार और विभाग के चक्रव्यूह में हम फंस चुके हैं। कहीं बेसिक विभाग कहता हमें पता नहीं सत्रह हजार भर्ती का, लेकिन मंत्री जी ने जैसे ही सत्रह हजार का बयान दिया, फिर उसके बाद हम सबको पता चला, फिर उसके बाद उन्होंने बैठक किया, फिर हमसे कहा कि तैयारी करिए इस पे। अब हम सब सत्रह हजार पर तैयारी कर रहे हैं, लेकिन इस चीज का भी क्लियर नहीं हुआ कि ये आचार संहिता से पहले विज्ञापन देंगे कि यूपी टेट के बाद भर्ती देंगे। इस पे इनका दूर दूर तक कुछ भी नहीं है। ये केवल हम सबको आचार संहिता से पहले बहला फुसला रहे हैं। आप बताइए दस, आज बताइए सात या आठ तारीख को आचार संहिता लगने वाला है और ये आपको बता रहे हैं कि हम सात तारीख को आठ तारीख को हम भर्ती जारी करेंगे। देखो साथियों, मैं उन लोगों से निवेदन करना चाहता हूं, गुमराह होने से बचें। सत्रह हजार भर्ती का अभी तक कोई जिक्र नहीं, बस यही है फॉर्मेट तैयार कर दिया है, आप सब जाइए, हम प्रयास करेंगे, कोशिश करेंगे आचार संहिता से पहले भर्ती देने के लिए। ये सत्रह हजार की भर्ती ना अभी दे रहे हैं, ना ये सत्तानवे हजार की देंगे। इसलिए निवेदन है, ये सत्रह हजार की प्रोपोगंडा में मत फंसिए। ये कोचिंग वाले भी आप सबको बर्बाद करने का, बेरोजगार करने का काम कर रहे हैं। सत्रह हजार का लालीपॉप केवल बयान के रूप में आया है और बोल देते हैं खुशखबरी महा खुशखबरी, पढ़ाई लिखाई करो नहीं सीट छूट जाएगी। आपसे मैं पूछना चाहता हूं, कौन सा लिखित आश्वासन मिला, कौन सा विज्ञप्ति जारी हुआ? आप सोच रहे हैं कि सत्रह हजार में एक सीट फिक्स कर लेंगे, तो आपको बता दें कि सत्रह हजार भी आपके लिए नहीं आने वाली। हम सब सत्तानवे हजार भर्ती के लिए लड़ रहे हैं और सत्तानवे हजार के लिए आपको बता दें, विभाग भी साफ साफ कह रहा है कि देखिए बहुत समय कम है, इतने कम समय में हम कैसे तैयारी करेंगे। मतलब कुल मिला के है कि विभाग और सरकार एक दूसरे को गुमराह कर रहे हैं। ये भर्ती के कहीं दूर दूर तक नहीं दिख रहा जिक्र। मैं निवेदन करना चाहता हूं साथियों, तीन दिसंबर, तीन जनवरी को इको गार्डन नौ बजे हर हाल में पहुंच जाओ, अपनी जनसंख्या दिखाओ, नहीं ये नहीं सुनने वाली है। सारे विभाग, सारे बेसिक विभाग के अधिकारी से मैं बयान एक एक जगह जाकर के मैंने बात पर चर्चा चर्चा किया, लेकिन हमें कहीं से भी ये नहीं निकल के आ रहा है कि ये भर्ती हमें सत्तानवे हजार भर्ती देंगे या सत्रह हजार भर्ती देंगे। ये केवल आपको अपना एक मौखिक बयान दिया गया है और मौखिक बयान पे आप विश्वास मत करिए। इससे पहले भी शिक्षा मंत्री अपने बयानों से पलट चुके हैं, इनकी बातों की कोई वैल्यू नहीं है। इस चीज को आपको मानना पड़ेगा। इनके बहुत सारे आप बयान देख सकते हैं। इन्होंने इससे पहले भी कहा था भर्ती देना बच्चों का खेल नहीं है, वेतन देना पड़ता है। इससे पहले भी कहा था कि बच्चे और अध्यापकों के अनुपात में अध्यापकों की संख्या ज्यादा हो चुकी है। अभी ये सत्रह हजार दे रहे हैं, लेकिन वो भी मौखिक लालीपाप है। और वो जिन कोचिंग संस्थानों में आप पढ़ रहे हैं वो आपको केवल गुमराह करने का काम कर रहे हैं। छब्बीस दिन से अनवरत धरने पे बैठा हूं, हर एक दिन मेरी, हर एक दिन सरकार से मेरी लड़ाई चल रही है। कभी मैं भाजपा कार्यालय, कल भाजपा कार्यालय का घेराव किया, उससे पहले विधानसभा, मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री, हर एक स्थान एस सी ई आर टी का घेराव किया। प्रत्येक दिन लड़ रहा हूं। अभी भी मैं सारी मीडिया में डिबेट करके मैं अभी आ रहा हूं। इतनी रात को बिना सुबह से खाना तक नहीं खाया हूं। अपने सभी साथ मेरे कोई भी साथी खाना नहीं खाए। सब लोग सुबह से परेशान हैं, सब लोग सुबह से परेशान हैं, केवल इसीलिए भर्ती के लिए आज सारा दिन मैं परेशान रहा। बस।
तो दोस्तों यहाँ से साफ है कि अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं है, ना सत्रह ना संतानवे ना कुछ और। आचार संहिता के पहले भर्ती आएगी कि बाद में भर्ती आएगी, कुछ भी क्लियर नहीं है। विभाग और सरकार आपस में तालमेल नहीं बैठा पा रही है। सरकार का कुछ और बयान आ रहा है और अधिकारियों का कुछ और बयान आ रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों जो कुछ तैयारी है भी अगर, तो सत्रह हज़ार की ही है, संतानवे की कुछ भी चर्चाएं नहीं हैं। तो आपको तीन जनवरी के धरने को सफल बनाना होगा। एक बड़ा धरना प्रदर्शन का ऐलान कर दिया गया है। यदि आपने इस धरने को सफल कर दिया तो भर्ती आ सकती है और बड़ी भर्ती आ सकती है। ये था आज के वीडियो में महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.